उदपाने सर्वतः सम्प्लुतोदके तावान्सर्वेषु वेदेषु ब्राह्मणस्य विजानतः। इसका अनुवाद है Srila Prabhupada द्वारा। एक छोटे से कूप का सारा कार्य एक विशाल जलाशय से तुरंत पूरा हो जा जाता है। इसी प्रकार वेदों के आंतरिक तात्पर्य जानने वाले को उनके सारे प्रयोजन सिद्ध हो जाते हैं। तो यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो ये ये, ये जो श्लोक है। आ, इससे पहले जब आ, दूसरा अध्याय चालू होता है, स्टार्ट होता है, तो भगवान अर्जुन को पहला आत्मा का ज्ञान देते हैं, ठीक है ना। आत्मा का ज्ञान का मतलब है आत्मा का ज्ञान और भगवान का ज्ञान भी। इस, इसका मतलब है कि अर्जुन को बता रहे हैं कि तुम आत्मा हो और भगवान है, मैं भगवान हूँ, ठीक है ना, हमारा संबंध है। ये ज्ञान पहले देते हैं। फिर उसके बाद ये ज्ञान देने के बाद अर्जुन को भगवान धर्म का ज्ञान भी देते हैं, धर्मशास्त्र के बारे में बोलते हैं। यही जो पॉइंट है धर्म के बारे में। अर्जुन कौन था? अर्जुन एक क्षत्रिय था। क्षत्रिय का मतलब है युद्ध। तो अर्जुन को बता रहे हैं कि तुम क्षत्रिय हो, तुम्हारा धर्म है, तुम्हारा जन्म है जो एक क्षत्रिय शरीर में हुआ है, ठीक है ना। तो इसका आ, इसका तात्पर्य यह है कि तुमको युद्ध करना है, ठीक है ना। तो अभी आ, आ, यहाँ ये जो आज का जो श्लोक है, आ, ये श्लोक बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए कि आ, युद्ध दो का एक कारण में ऐसा हो सकता है कि एक कारण अर्जुन के पास है कि वो क्षत्रिय है इसलिए वो लड़ सकता है। सिर्फ कारण है कि मैं क्षत्रिय हूँ इसलिए मुझे लड़ना है। तो भगवान ये श्लोकों से पहले ये बताते हैं कि अगर तुमने ये क्षत्रिय धर्म का पालन कर लिया तो तुमको क्या मिलेगा। तो क्या मिलेगा अगर किसी ने अपना धर्म का पालन किया तो उसको क्या मिलेगा? अर्जुन का धर्म था क्षत्रिय, क्षत्रिय युद्ध करना। अगर उसने ये धर्म का पालन कर लिया तो उसको भगवान बताते हैं कि उसको मिलेगा स्वर्गलोक। अगर उस, उसका मृत्यु हो जाता है युद्ध में, अगर उसका मृत्यु नहीं होता है धर्म के पालन में, हम लोग कुछ कर रहे हैं, हमारा ड्यूटी है, अगर हमने ड्यूटी कर दिया तो हमको ये मिलेगा। अगर अगर हमने ड्यूटी नहीं किया, अर्जुन ने अगर आ, आ, अगर युद्ध युद्ध में अगर वो जीत गया तो उसको क्या मिलेगा? उसको पूरा राज्य मिलेगा ना, राज्य को एंजॉय कर सकता है। दोनों तरफ से उसको फायदा है। एक तरफ है कि मर गया तो मरने के बाद ये आत्मा कहाँ जाएगा? अर्जुन का आत्मा जो भी है वो जाएगा स्वर्ग को, वहाँ जाके एंजॉय करेगा। अगर बच भी गया युद्ध में, सबको हरा दिया, तो इधर बड़ा सा एकदम महल है, रानियाँ है, नौकर है, सब मिलेगा। तो दोनों तरह से एक एक व्यक्ति जो धर्म का पालन करता है उसको दोनों तरफ से फायदे हैं।
तो अर्जुन को एक तो ए, एक, एक आइडिया है कि अगर आपने सिर्फ धर्म पालन करने के लिए युद्ध किया तो आप फायदे में रहोगे, लेकिन भगवान, आ, बताते हैं कि भगवान ने दो, दो नॉलेज दिए। भगवान ने आत्मा का ज्ञान दिया और धर्म का भी ज्ञान दिया ना। तो अगर उसने आत्मा का ज्ञान को धर्म के साथ मिला लिया तो फिर और फायदा है। भगवान चाहते हैं कि वो अपना आत्मा ज्ञान, जो आत्मा का ज्ञान का मतलब है भगवान के साथ संबंध भी है उसका। तो अगर अर्जुन ने युद्ध किया, हाँ मुझे धर्म का, मुझे, मैं क्षत्रिय, मुझे युद्ध करना है और मेरा भगवान के साथ संबंध है, और यही भगवान है जिसने ये धर्म को बनाया है। किसने बनाया धर्म को? भगवान ने बनाया। तो अगर भगवान ने धर्म बनाया तो वो धर्म पालन से भगवान को खुश करना है हमको। हमको ये नहीं सोचना है कि मुझे स्वर्ग जाना है या मुझे यहाँ अगर मैं बच गया तो मुझे यहाँ पे, अ, भोग विलास करना, एंजॉय करना है, मेरे, मेरे जो, अ, महल में एंजॉय करना है, ये कारण नहीं रहना चाहिए। हमको ये रहना चाहिए कि जिसने ये धर्म को बनाया उनकी सेवा में मुझे ये धर्म का पालन करना चाहिए। भगवान चाहते हैं कि वो अर्जुन धर्म का पालन इस तरह से करे कि भगवान की चेतना में वो धर्म की पालन हो। समझ में आ रहा है? उसको समझना है कि भगवान krishna ने ये धर्म बनाया है, अग इसका मूल, भगवान का मूल कारण ये धर्म बनाने के लिए जो भी ये धर्म पालन करे वो भगवान की सेवा में चले जाए। समझ में आ रहा है आपको? तो ये भगवान चाहते हैं। तो कभी-कभी ये होता है कि हम लोग धर्म, फॉर एग्जाम्पल, धर्म के पालन में हम लोग भगवान को भूल जाते हैं कि भगवान ने बनाया और भगवान की भ-, भगवान की खुशी के लिए हमको ये धर्म का पालन करना। अगर भगवान को हटा दिया, आप सिर्फ धर्म को धर्म के लिए पालन कर रहे हैं तो उसका फायदा होगा आपको, क्योंकि आपने सिर्फ धर्म का पालन किया। फॉर एग्जाम्पल आप देखते हो कि, आ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी जी ने पूरा शासन बनाया और नरेंद्र मोदी एक व्यक्ति है और इधर रूल्स एंड रेगुलेशंस है नरेंद्र मोदी के। आप रूल्स को फॉलो कर रहे हो, लेकिन आपने, आपकी चेतना में नरेंद्र मोदी नहीं है, आपने बस रूल्स फॉलो करने के लिए फॉलो करना। अगर रूल्स आपने फॉलो किए तो क्या मिलेगा आपको? आप, आपको, आपने नरेंद्र मोदी को हटा दिया सीन से, उन्होंने रूल्स बनाया ना, आप उनको भूल गए लेकिन फॉलो कर रहे हैं रूल्स, तो क्या मिलेगा आपको? एक फ्रीडम मिलेगा, लाइफ में कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, आपको सब प्रोटेक्शन मिलेगा, आप बिजनेस करते हो, कर सकते हो, आप कुछ भी कर सकते हो। लेकिन आप नरेंद्र मोदी ने बनाया और उस, उसको भी आपने माइंड में रखा, उसकी, उसके लिए, उसके लिए बना, आप, आप क्यों फॉलो कर रहे हैं? नरेंद्र मोदी जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने बनाया, उनको मुझे सेटिस्फाई करना है। ऐसे ही भगवान यही चाहते हैं कि भगवान चाहते हैं कि उनकी सेवा में ये धर्म का पालन हो। ऐसे नहीं कि आ, मुझे धर्म का पालन इसलिए करना है कि मुझे स्वर्ग जाऊंगा, नहीं, भगवान संतुष्ट होंगे क्योंकि भगवान ने रूल्स बनाए ना, वो रूल्स बनाए, उनकी संतुष्टि की करेंगे तो हमको ये स्वर्ग नहीं, हमको मोक्ष मिलेगा।
नरेंद्र मोदी के दोस्त बन गए आप, तो क्या होगा आपको? आपको कोई प्रॉब्लम होगा क्या? कुछ प्रॉब्लम ही नहीं रहेगा आपके लाइफ में। आपको पैसे मिलेंगे, आपको कोई हाथ उठा के दे, आ, आपको, आप, आपको कोई आंख उठा के देखेगा नहीं, क्योंकि आप नरेंद्र मोदी से दोस्ती है ना। तो भगवान चाहते हैं कि हम लोग भगवान की सेवा में हमारा जीवन को एक्टिविटीज करें। समझ में आ रहा है आपको? ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग, रूल्स फॉलो कर सकते हैं, लेकिन भगवान की चेतना चाहिए, उसको बोलते हैं भक्ति बोलते हैं। भगवान को दृष्टि में रख के धर्म को पालन करना किसको बोलते हैं? भक्ति बोलते हैं। अगर हमने भगवान को हटा दिया और धर्म का पालन कर रहे हैं तो भक्ति नहीं है। फिर आप सोच रहे हैं कि मुझे स्वर्ग जाना है, फिर ओके काम मेरे, मेरे स्वार्थ के लिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। लेकिन भक्ति में क्या होता है? भगवान को देख दृष्टि में रखते। अर्जुन को क्या बोल रहे, तुम युद्ध करो लेकिन मेरी सेवा में करो युद्ध, मुझे संतुष्ट करने के लिए। तो तुमको क्या मिलेगा? तुमको प्रेम मिलेगा, मेरे साथ आसक्ति मिलेगी। कभी-कभी हम लोग शास्त्र पढ़ते हैं, शास्त्र पढ़ते हैं और देखते हैं कि शास्त्रों में आ, ये यज्ञ करो, ये पूजा करो तो पैसे मिलेंगे, तुमको स्वर्ग मिलेगा, तुमको ये मिलेगा, ये, हम लोग यही देखते हैं। लेकिन हम लोग इसको नहीं देखते हैं कि ये शास्त्रों को जो भगवान ने बनाया ना, उनकी संतुष्टि में हमको ये धर्म को चलाना है, ये रूल्स को फॉलो करना है। समझे? तो क्या होगा, हमको, हमको सबसे बेस्ट बेनिफिट मिलेगा। क्या मिलेगा सबसे बड़ा बेनिफिट? हमको krishna प्राप्त होंगे, हमको भक्ति मिलेगी। हम लोग ये जीवन में जो, अ, जन्म मृत्यु जरा व्याधि, हम लोग, हम, हमारा जीवन में क्या हो रहा है, हम लोग पैदा हो रहे हैं, फिर मर रहे हैं, हम लोग कभी बूढ़े हो रहे हैं, हम लोग को, अ, कभी-कभी, अ, अ, रोग आता है ना, डिजीज आता है। तो हम लोगों ने भगवान को लेके आ गए ना हमारे जीवन में, धर्म से जोड़ देंगे ना, तो फिर हमको क्या मिलेगा पता है? हम लोग ये जीवन से उस पार चले जाएंगे, यहाँ रहने की जरूरत नहीं है, नहीं तो हमको यहीं रहना पड़ेगा, यही छोटे-छोटे चीजें मिलते रहेंगे हमको। तो भगवान बता रहे हैं कि अर्जुन को, तुम मुझे मेरी सेवा में धर्म का पालन करो, तो फिर तुमको उसी से हम हैप्पी हो सकते हैं ना, है ना, यही चीज़ है ना। तो यही है कि हम लोग शास्त्रों में जब देखते हैं तो हमको ध्यान रहना है कि शास्त्रों को किस कारण से भगवान ने बनाया। तो यहाँ ये जो, ये जो ट्रांसलेशन में prabhupada लिखते हैं कि पंद्रह, पंद्रहवीं अध्याय और पंद्रह श्लोक में भगवान ब-, सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्त स्मृतिर्ज्ञानम पोहनम च वेदेश्च सर्वेरहमेव वेद्यो। ये जो शास्त्र, ये भगवद Gita, ये रामायण सब क्यों बनाए गए हैं? क्यों बनाए गए? किस कारण से बनाए गए? कि हम लोग स्वर्ग चले जाएं? भगवान से जुड़ने के लिए। अगर हमने, आपने सब शास्त्र पढ़ लिए लेकिन आपको ये बात समझ में नहीं आई कि आपको जुड़ना है भगवान से, आप जुड़ रहे हो किससे? आप सोच रहे हो कि शास्त्र पढ़ के मैं मैं स्वर्ग चले जाऊंगा, मैं अमीर बन जाऊंगा, मैं प्राइम मिनिस्टर मोदी बन जाऊंगा, मैं बड़ा आदमी बन जाऊंगा। ये फिर ये क्या होगा पता, आपको ये अच्छा लगेगा वो समय में, लेकिन वो आपके लिए सही नहीं है। हमको ये शरीर से मुक्त होना है ना, ये शरीर जो है हमारा दुख का कारण है ना। जब तक हम लोग भगवान को लेके नहीं आएंगे, भगवान से जुड़ के हम लोग कार्य नहीं करेंगे ना, ये ये संसार को से बाहर नहीं जा सकते, ये संसार में ही रहना पड़ेगा। जैसे कि एक मछली है, मछली पानी में रहेगी तो खुश रहेगी ना, बाहर आके कुछ आप उसको टॉफ़ी खिला दो, आपको उसको सोने के बेड पे सुला दो तो मज़ा आएगा क्या उसको? वो तड़पेगी। हम लोग भी तड़प रहे हैं क्योंकि हम लोग ना, आ, हम लोग एक ऐसे जगह पे है जहाँ जहाँ हमको खुशी नहीं मिल सकती। हम लोग को भगवान से जुड़ना पड़ेगा। हम लोग पहुंच गए, डूब रहे हैं, अब हमारा काम क्या है कि हम लोग के ये इससे बाहर निकलना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग डूब रहे हैं और ऐसे हम लोग सोचते हैं कि हम लोग बहुत धार्मिक है, मंदिर जाते हैं, लेकिन हम लोग क्या पूछ रहे हैं भगवान से? भगवान मुझे बड़ा घर दे दो, मुझे सुंदर पत्नी दे दो। इसका मतलब है हम लोग ये इधर ही रहेंगे, जहाँ रहेंगे, जहाँ है वहीं रहेंगे। एक पत्नी मिलेगी, पैसे मिलेंगे, लेकिन आपका शरीर बूढ़ा होते रहेगा, आप एक दिन मरेंगे, फिर पैदा होंगे, तो ये संसार में आप अटके रहेंगे। तो भगवान बता रहे हैं कि तुम, तुम धर्म को मेरे से जोड़ो, मेरे से जब जोड़ोगे मेरी संतुष्टि के लिए, तो वो भक्ति बन जाएगी। वो भक्ति को आप अपने जीवन में लेके आना। भक्ति से आपको क्या होगा, भक्ति करने से आप ये, ये इन श्लोकों के पहले भी भगवान ने बताया कि शास्त्र, ये जो वेद शास्त्र है ना, जो हम लोग वेद पढ़ते हैं, महाभारत पढ़ते हैं, यहाँ क्या होता है पता है, हम लोग जब पढ़ते हैं तो हर, हर जगह पे हमको लगता है कि ये ले लो, ये स्वर्ग की प्राप्ति कर लो, या या फिर, फिर चंद्रलोक चले जाओ, या अगले जीवन में आपके, आप बहुत अमीर बन जाओ, या सुंदर हो जाओ, या शक्तिमान बन जाओ, यही दिखाते रहते हैं। लेकिन हमको समझना है एक साधु संग में कि ये सब लालच है, ये हमको यहाँ रोकने के लिए है। सबसे, सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है शास्त्रों का, कि भगवान से जोड़े। भगवान यही है भगवान। तो ये हमको जब तक हम लोग ये समझ नहीं पाएंगे ना, आप कितने भी पढ़ लो तो वेस्ट हो जाएगा आपका, वेस्ट हो जाएगा। तो इसीलिए ये, ये श्लोक में ये बता रहे हैं कि आ, ये जो आज का जो श्लोक है, आपको, आपको एक, एक किसी फॉर एग्जाम्पल आजकल साइंटिस्ट लोग क्या कर रहे हैं, साइंटिस्ट लोग इतने सारे खोज कर रहे हैं ना, क्या खोज कर रहे हैं, ये ब्रह्मांड कैसे बना है, सन मून, हर चीज़ को खोज कर रहे हैं, चीज़ों को ढूंढ रहे हैं, लेकिन ये, ये चीज़ों को किसने बनाया उसके बारे में सोच नहीं रहे। ये जो पूरा संसार बनाया है ना, संसार किस किस चीज़ों से ये बना है, पानी से बना है, आग से बना है, ये वस्तु से बना है, ये सब चीज़ें, लेकिन ये संसार को किसने बनाया, किस कारण से बनाया, वो पता नहीं है। कैसे बनाया पता करके फायदा क्या है, किसने बनाया, क्यों बनाया, वो पता। हम लोग इसलिए शास्त्र से हमको समझना है कि शास्त्र भगवान क्यों बता रहे पता शास्त्र बता भगवान को जानने के लिए, भगवान से भक्ति करने के लिए शास्त्र दिए गए हैं। अगर आपने भक्ति नहीं किया और आप कुछ और कर रहे हैं तो फिर आप, आपको समझ में नहीं आया क्यों हम शास्त्र है, समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ यही बोल रहे हैं कि हम लोग, आ, हम लोग को इसीलिए जब तक हम लोग साधु संग में नहीं आएंगे ना तो ये शास्त्रों का मूल कारण पता नहीं चलेगा। आप बाहर चले जाएंगे और आजकल तो हर कोई भगवत Gita पढ़ता है, लेकिन वो साधु नहीं है, वो संत, वो वैष्णव नहीं है। वैष्णव का मतलब है भगवान की भक्ति जो कर रहे हैं, साधु संत है, उनको पता है कि ये शास्त्रों से उसका, उसका, उसका जो मेन पॉइंट को निकाले। अगर आप किसी और के पास जाके भगवत Gita सुने, वो बोलेगा कि अरे तुम पुण्य कर लो, पुण्य करने से तुमको स्वर्ग मिलेगा या तुम कुछ और बड़ा बड़ा आदमी बन जाओगे। वो ऐसे ही बताएंगे, वो कभी नहीं बोलेंगे कि भगवान से जुड़ना हमारा जीवन का लक्ष्य है। तो यहाँ अर्जुन को भगवान यही लेवल पे लेके आ रहे कि अर्जुन तुमको युद्ध करना है, लेकिन तुमको उससे करना है, मेरी सेवा की भावना से करना है। तुमको धर्म को पालन करना है। धर्म को किस कारण से पालन करना है कि धर्म ने मैंने बनाया भगवान ने, और मेरी सेवा में मेरी संतुष्टि के लिए धर्म का पालन करना है। तो तुमको क्या होगा, ये जन्म के बाद, ये त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म, ये जन्म के बाद हमको फिर से जन्म लेना नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं लेना पड़ेगा? क्यों नहीं लेना पड़ेगा? जो भगवान से जुड़े हुए हैं तो भगवान के धाम चले जाएंगे, ये भौतिक संसार में रहेंगे नहीं। त्रैगुण्य विषया वेदा निस्त्रैगुण्यो भव, इससे पहले का श्लोक था। बोलते हैं कि ये तीन गुण, आज हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग तीन गुणों में हैं। गुण का मतलब है हर कोई कुछ कर रहा है कुछ पाने के लिए, कि क्या पाने के लिए, भौतिक चीजों को पाने के लिए। कोई भगवान को पाने की कोशिश नहीं कर रहा है, हर कोई धर्म की पालन कर रहा है, लेकिन भौतिक चीज, भौतिक चीज का मतलब है सुख सुविधा, नाम शोहरत, है ना, यही यही, हाँ बड़ा, तो यही। लेकिन अगर हमने हमारा जीवन का लक्ष्य को भगवान ने, भगवान को हमने जीवन का लक्ष्य बना दिया, फिर हम लोग जीत जाएंगे जीवन को। जीवन का लक्ष्य है भगवान को पाना, उसको बोलते हैं आत्म साक्षात्कार। आत्म साक्षात्कार का मतलब है भगवान को जानना और भगवान से हमारा संबंध को जानना, ये दोनों संबंध। इसलिए अर्जुन को बता रहे हैं, अर्जुन को भगवान बता रहे हैं, संबंध के ज्ञान के साथ धर्म का पालन करो। संबंध ज्ञान क्या है? भगवान है, मैं, मैं भक्त हूं और हमारा दोनों का संबंध है, प्रेम का संबंध है, और भगवान ने धर्म बनाया है और मैं भौतिक शरीर में एक क्षत्रिय बन के हूं, मुझे मेरा धर्म है कि ये शरीर को मैं भगवान की सेवा में अर्पण कर दूं, धर्म का पालन भगवान की सेवा में हो। तो अर्जुन चाहते हैं कि, सॉरी, भगवान चाहते हैं कि अर्जुन वो चेतना से युद्ध करे।
इसका मतलब है prabhupada यहाँ बताते हैं कि जीवन का लक्ष्य है भगवान की प्राप्ति। अगर आप, आप सच में बहुत इंटेलिजेंट हो तो आप समझ जाओगे कि भगवान ही हमारे लिए आ, आ, गोल है लाइफ का। अगर आप krishna को गोल से हटा देंगे ना, फिर आपको यहीं सड़ना पड़ेगा, यहीं रहना पड़ेगा, यहीं फिर से आना पड़ेगा, फिर से जन्म मृत्यु जरा व्याधि। फिर आप यहाँ से बाहर जेल के अंदर कैद हो तो आपको जेल से बाहर जाना है, तो बाहर जाने से ही मजा आएगा ना। आप अंदर रह के आप एसी रूम में बैठो, आप कुछ भी कर लो, जेल के अंदर तो जेल में ही हो। असली मजा तो जब बाहर जाओगे तभी होगा ना। तो भगवान चाहते हैं कि हम लोग असली मजा, जीवन का मजा ले। कब होगा वो? भगवान के साथ में, भगवान की सेवा में होगा। भगवान की सेवा में हमारी, हमारी, हमारी आनंद है। यहाँ भी है सुख, यहाँ सुख क्या है? टेम्पररी है। यहाँ जैसे कि बुलबुला आता है ना, जैसा तो वैसा। तो भगवान से जुड़ने से हम लोग आनंद के सागर से जुड़ जाते हैं। भगवान आनंद के सागर है। अब हम लोग कट हो चुके हैं, अब हम दुख के सागर में डूब रहे हैं। ये क्या है? दुख का सागर है। यहाँ हर कोई टेंशन में रहता है। आपको कितने भी पैसे दूं आपका टेंशन खत्म नहीं होगा। तो ये दुख का कारण है। तो फिर हम लोग यहाँ से बाहर निकलेंगे और भगवान से जुड़ेंगे तो भगवान तो आनंद के सागर है। भगवान से जुड़ते ही क्या होगा? वो सागर हमारे अंदर प्रवेश हो जाएगा। तो हमारे जो अंदर चेतना, जो दुख की चेतना है ना, वो हट जाएगी। तो हम लोग धर्म को भी भगवान से जोड़ेंगे तो यहाँ भी हम लोग खुश रह सकते हैं। तो हम लोग को, तो ये जो कलयुग में हम लोग हैं अभी, अभी सबसे बड़ा धर्म क्या है कलयुग में लोगों का? सबसे बड़ा धर्म क्या है? किस तरह से हम लोग भगवान की सेवा में लग जाएं? अब तो क्षत्रिय नहीं है, ब्राह्मण नहीं है, आजकल तो कोई नहीं है। आजकल तो हर कोई रंगीन कपड़े पहन के बड़े-बड़े ऑफिस में जाके काम करते हैं, पैसे लेते हैं। तो यहाँ भगवान, हमारे धर्म को भगवान की सेवा में कैसे लगाएं, कैसे लगाएं, कैसे लगाएं? एक ही एक तरीका चैतन्य महाप्रभु ने बताया। prabhupada ने ये श्लोक में कोट किया है कि ये हो सकता है जब हम लोग हरि नाम, भगवान का नाम का शरण ले लें। भगवान का Hare Krishna महामंत्र जो है वो कलयुग का सबसे परम धर्म है। हम लोग ये अगर स्टार्ट कर दिया Hare Krishna मंत्र जप करना और साधु संग में भागवत कथा सुनेंगे, फिर हम भगवान से जुड़ सकते हैं। जिस तरह से अर्जुन ने जुड़ा भगवान से सेवा करके, हमारा सबसे बड़ा धर्म ये कर सकते हैं। ये बहुत आसान है हमारे लिए। हम लोग सब करते रहेंगे, हम लोग बाहर भी कुछ काम करते रहेंगे, उसको तो छोड़ना हो, हो संभव नहीं है ना, जो भी कर। लेकिन हमारा मेन एक्टिविटी क्या होना चाहिए? हमारा एक्टिविटी होना चाहिए कि हम लोग Hare Krishna महामंत्र का जप करें। उससे क्या होगा पता है? हम लोग जुड़ जाएंगे।
और कोई तरीका नहीं है कलयुग में। आप पूजा पाठ, यज्ञ, होम, तपस्या नहीं कर सकते आप, और हम लोग शास्त्र भी पढ़ नहीं सकते, समझ में भी नहीं आएगा। लेकिन Hare Krishna मंत्र तो बहुत आसान है ना। तो चैतन्य महाप्रभु ने कलयुग में क्या दिया हमको? शास्त्रों से निकाल के दिया कि ये हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलौ नास्तेव नास्तेव गतिरन्यता। यह है शास्त्रों का सार Hare Krishna महामंत्र। आपने शास्त्रों को निचोड़ा तो क्या आ गया बाहर? भक्ति। भक्ति का मतलब है कलयुग में Hare Krishna महामंत्र। साधु संग में रह के भागवत कथा सुनो, श्रवणम करो, भगवान का नाम, भगवान की लीलाएं श्रवण, और फिर उसके साथ Hare Krishna महामंत्र का जप करो। तो इससे क्या होगा पता है? हमारा जीवन भगवान से जुड़ जाएगा। और कोई तरीका है ही नहीं ना अब तो, अब तो है ही नहीं कोई। आप ना क्षत्रिय हो, ना वैश्य हो, ना शूद्र हो, आप, आप तो बस उससे भी नीचे हो हम लोग। तो हमको हमारे धर्म को हम, ह, ह, हमको जुड़ने का एक ही रास्ता है कि हम भगवान के नाम का गुणगान करें, भगवान के भक्तों का संग करें, भागवत कथा सुने, तो इससे हम, हम, हमारा जीवन सफल हो जाएगा। यही है, आ, शास्त्रों का सार जो हमको चैतन्य महाप्रभु ने दिया कलयुग के जो लोगों के लिए। बहुत आसान है। आप लोग, आप लोग करते हैं Hare Krishna मंत्र? आप तो करते हो ना? एक माला कितने माला करते हो?